अगर क्रिकेट के रिकॉर्ड्स में आपकी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है या फिर अगर आप dream eleven, my eleven circle, MPL जैसे प्लेटफॉर्म पे टीम बनाते हैं, फैंटेसी लीग खेलते हैं, तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही काम का होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने smartphone के ज़रिए कोई भी cricket record, खास करके इंटरनेशनल क्रिकेट मैचों का रिकॉर्ड 30 सेकंड के अंदर कैसे निकाल लें। इंटरनेशनल मैचों से मेरा मतलब है टेस्ट cricket, वनडे क्रिकेट और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट। इन तीनों फॉर्मेट में जो टीमें खेलती हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उसका कोई भी रिकॉर्ड जो है आप 30 सेकंड के अंदर निकाल सकते हैं। तो पहले भी मैंने इस तरह का वीडियो बनाया है, लेकिन वो वीडियो smartphone के लिए नहीं था, वो वीडियो डेस्कटॉप या लैपटॉप पे आप अपनी टीम कैसे निकालें, रिकॉर्ड कैसे खोजें, उस पर बनाया था। लेकिन आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने smartphone के ज़रिए कोई भी cricket record 30 सेकेंड के अंदर कैसे निकाल सकते हैं। तो वीडियो बहुत एक्साइटिंग होने वाला है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट लिख करके बताइए कि आप आगे किस किस तरह के रिकॉर्ड जानना चाहते हैं। तो जल्दी से वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आपको smartphone से cricket record निकालने के लिए सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक smartphone की, जो जाहिर आपके पास है तभी आप यह वीडियो देख रहे हैं। उसके बाद आप जो है क्रोम ब्राउज़र का इस्तेमाल करेंगे। देखिए मेरे स्क्रीन पर अभी नीचे क्रोम ब्राउज़र है, मैं इसको ओपन करने जा रहा हूँ। तो क्रोम ब्राउज़र मैंने ओपन कर लिया। अब क्रोम ब्राउज़र पे मुझे यहाँ पे सर्च करना है statsguru. स्पेलिंग आप देखते चलिए, S T A T S stats. अभी आप स्पेस दे करके मत लिखिए, साथ में स्टैट्स के साथ गुरु लिखिए, statsguru, और स्पेस दे दीजिए E S P N cric info. देखिए क्रिक इन्फो का ऐप भी है, लेकिन आपको ऐप का इस्तेमाल नहीं करना है, वहाँ पे ये फीचर आपको नहीं मिलेगा। तो आप statsguru सर्च किया, सबसे ऊपर आ जाएगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। दोस्तों, मेरे smartphone पर तो ये डायरेक्ट खुल रहा है, अगर आपके smartphone पर डायरेक्ट नहीं खुल रहा है तो आप डेस्कटॉप मोड सेलेक्ट कर लीजिए, तब आपका ओपन होगा। वैसे ज़्यादातर smartphone पे यह सर्विस जो है बिना डेस्कटॉप मोड ऑन किए ही चल जाती है। तो मेरे smartphone पे भी अभी डेस्कटॉप मोड ऑन नहीं है। और अभी आपको मैंने बताया कि आप क्रोम ब्राउज़र खोलेंगे, क्रोम ब्राउज़र में statsguru E S P N cricinfo search करेंगे, उसके बाद वो आपको सर्च में सबसे पहले दिखेगा, उसको आपको ओपन कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, या पहले आप statsguru का एक जायज़ा ऊपर ऊपर ले लीजिए। ये बेसिकली एक सर्च इंजन है, क्रिकेट का सर्च इंजन है जो क्रिक इन्फो के पास है। और इसमें आप टेस्ट क्रिकेट देखिए, सबसे पहले यहाँ पे टेस्ट है जो अभी हाईलाइट है, फिर मैं बगल में ओडीआई उस पर क्लिक कर दूंगा, वो हाईलाइट हो जाएगा, फिर टी ट्वेंटी, फिर तीनों फॉर्मेट को मिला करके भी आप एक साथ रिकॉर्ड खोज सकते हैं। और फिर अंदर जाएंगे अदर में, वहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो देखिए women test, women ODI, women T twenty और यूथ लेवल पर जो टेस्ट ओडीआई और टी ट्वेंटी होता है उसके रिकॉर्ड भी आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। ये इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए, इसका इस्तेमाल आप आईपीएल या बिग बैश लीग के लिए नहीं कर सकते हैं, केवल इंटरनेशनल क्रिकेट के रिकॉर्ड जो है आपको तुरंत मिल जाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको टेस्ट रिकॉर्ड निकालना सिखाता हूँ। यहाँ पर आप टेस्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे मान लीजिए अभी आपको team record निकालना है, जैसे अभी Pakistan versus Bangladesh test match आज से शुरू होने वाला है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच आज तक कितने टेस्ट मैच हुए हैं, कौन कितना जीता है, वो रिकॉर्ड निकालना है। तो टेस्ट पे सबसे पहले क्लिक कीजिए, उसके नीचे आप आकर देखिए बैट क्या क्या लिखा हुआ है, पहले उस पर नज़र डालिए। Batting, bowling, fielding, all round, partnership, team, umpire and referee और उसके बाद एग्रीगेट ओवरऑल। तो आपको team record जानना है तो टेस्ट पे ऊपर क्लिक किया, नीचे में आप यहाँ पे टीम पे क्लिक कर देंगे। टीम पे क्लिक करते ही ये कुछ इस तरह का खुल जाएगा आपको। दोस्तों जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आप यहाँ देख पाएंगे कि देखिए यहाँ बेसिक फिल्टर और एडवांस्ड फिल्टर लिखा हुआ है। तो इस सर्विस को इस्तेमाल करने के लिए आपको हमेशा जो है एडवांस्ड फिल्टर की आदत डालनी चाहिए। वैसे बहुत सारे रिकॉर्ड बेसिक फिल्टर से भी निकल जाते हैं। आप एडवांस फिल्टर को क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा और लंबा ओपन होगा और बहुत सारे इसमें जो है देखिए भरने वाले आपको दिखेंगे। शुरुआत में ये बहुत लोगों को डराने वाला लगता है कि इसका इस्तेमाल कैसे करूंगा, लेकिन डरिए मत, ये बहुत ही आसान है। जैसे सबसे ऊपर देख लीजिए टीम लिखा हुआ है, फिर अपोजिशन लिखा हुआ है। मान लीजिए आप किसी टीम का रिकॉर्ड डालना चाहते हैं तो टीम वाले में उसको फिल करेंगे, फिर अपोजिशन का किसके खिलाफ रिकॉर्ड खोज खोज रहे हैं तो उस अपोजिशन का नाम डालेंगे। फिर आगे लिखा हुआ होम या अवे, मतलब वो मैच घर में खेला गया वो रिकॉर्ड जानना चाहते हैं या अवे किसी सामने वाली टीम के घर में खेला गया उसका जानना चाहते हैं या किसी न्यूट्रल मैदान पे खेला गया वो जानना चाहते हैं, अगला वो है। फिर होस्ट कंट्री कौन सी टीम है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब मैच किस देश में हो रहा है। कंटिनेंट भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, एशिया में, अफ्रीका में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में। फिर आप ग्राउंड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर स्टार्टिंग डेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग डेट और एंड डेट, मतलब कब मैं कब से कब तक के बीच का रिकॉर्ड आप जानना चाहते हैं। फिर सीजन भी है, फिर सीरीज़ भी है, ट्रॉफी है, tournament type, match type, day night matches, सब कुछ है। टॉस जीता या हारा था, हर तरह से आप इसको सर्च कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आगे जब और वीडियोस बनाऊंगा तो डिटेल से हर प्रॉपर्टी के बारे में आपको बताऊंगा। अभी आपको बेसिक स्टार्ट शुरुआत करना, इस शुरुआत कैसे करेंगे वो बताना चाहता हूँ। जैसे हमने एक एग्जांपल लिया था कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच अभी सीरीज़ शुरू होने वाली है, टेस्ट सीरीज़। अगर आप जानना चाहते हैं कि इन दोनों टीमों के बीच अब तक कितने मैच खेले गए, कौन कितना जीता, तो इसके लिए सबसे पहले आप टीम में जाएंगे। मान लीजिए अपनी मेन टीम हम सेलेक्ट करते हैं पाकिस्तान, तो पाकिस्तान हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया। अपोजिशन कौन है, बांग्लादेश, तो हमने बांग्लादेश सेलेक्ट कर लिया। आप केवल यही दो जानकारी सेलेक्ट करके कि टीम कौन सी है और अपोजिशन कौन सा है, तो ये जान सकते हैं कि इन दोनों टीमों के बीच अब तक कितने मैच हुए टेस्ट मैच, उसमें कौन जीता कितना हारा, चाहे ये मैच पाकिस्तान में हुए हो चाहे ये मैच बांग्लादेश में हुए हो। तो हमने पाकिस्तान और बांग्लादेश सेलेक्ट कर लिया। अब कुछ नहीं करना है, सीधा लास्ट में जाना है इसके, और यहाँ देखिए सबमिट क्वेरी लिखा हुआ है नीचे, इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों निकल करके आ गया, ऊपर पढ़िए primary team Pakistan, opposition team Bangladesh. Record आपके सामने निकल करके आ गया कि पाकिस्तान और बांग्लादेश, पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ अब तक ग्यारह मैच खेले हैं, इसमें से दस में उसे जीत मिली है, दस टेस्ट मैच उसे जीत मिली है, हार एक मैच में भी नहीं मिली है, टाई एक भी टेस्ट नहीं रहा और एक टेस्ट जो है ड्रॉ रहा है। तो यानी कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच ग्यारह टेस्ट मैच खेले गए, जिसमें दस पाकिस्तान जीता है और बांग्लादेश एक भी नहीं जीता और एक मैच ड्रॉ रहा है। बहुत सिंपल, बहुत आसानी से निकल गया। अब इसको बैक जा करके हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि बांग्लादेश के अंदर, बांग्लादेश के ग्राउंड पे पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच अब तक कितने टेस्ट मैच खेले गए और उसमें कौन कितना जीता। तो यहाँ पर देखिए टीम में मेन हम पाकिस्तान ही रखेंगे, अपोजिशन हम बांग्लादेश ही रखेंगे। इसको हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। यहाँ अगर हम अवे क्लिक कर देते हैं, मतलब मेन टीम हमारी पाकिस्तान है और अवे कर देते हैं मतलब होम ऑफ अपोजिशन, मतलब बांग्लादेश का घर, तो वो रिकॉर्ड निकल जाएगा कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच बांग्लादेश के अंदर कितने मैच हुए और कौन कितना जीता। अगर आप इसको क्लिक नहीं भी करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे होस्ट कंट्री जो है उसको क्लिक करके वहाँ पे बांग्लादेश सेलेक्ट कर लीजिए। अभी हम वही करते हैं, होस्ट कंट्री हमने बांग्लादेश सेलेक्ट कर लिया। देखिए मेन टीम हमारी पाकिस्तान है, अपोजिशन बांग्लादेश है और उसके बाद होस्ट कंट्री में हमने बांग्लादेश सेलेक्ट कर लिया और फिर सीधे नीचे जा कर के लास्ट में जो है हम सबमिट क्वेरी पे क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों देखिए निकल करके आ गया है, पाकिस्तान ने बांग्लादेश के खिलाफ बांग्लादेश में छः टेस्ट मैच खेले हैं, इसमें से पाँच में उसे जीत मिली है। कितनी आसानी से दोस्तों आपने देखा कि ये रिकॉर्ड निकल गया। इसी तरह से आप वनडे के रिकॉर्ड भी निकाल सकते हैं। टेस्ट की जगह हम वनडे कर देते हैं और फिर यही दो टीम का कॉम्बिनेशन लगा करके हम निकाल के देखते हैं कि कैसे निकलता है। तो प्राइमरी टीम हम चुनते हैं, फिर से वनडे में टीमें ज़्यादा होती है इसलिए लिस्ट लंबी हो जा रही है। तो प्राइमरी में हम फिर चुन लेते हैं मान लीजिए पाकिस्तान, और सेकेंडरी में हम चुन लेते हैं बांग्लादेश, दूसरी अपोजिशन टीम बांग्लादेश। और कुछ नहीं करना है, सीधा लास्ट में जा कर के सबमिट क्वेरी पे क्लिक कर देना है। इससे हमें मिल जाएगा वनडे में कौन कितना जीता है। तो देखिए दोस्तों वनडे में पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच अब तक जो है थर्टी सेवन मैच हुए हैं। थर्टी टू में पाकिस्तान को जीत मिली है, पाँच मैच में उसे हार मिली, यानी कि पाँच मैच बांग्लादेश जीता है। कितनी आसानी से निकल गया। सेम यही चीज़ हम टी ट्वेंटी में भी निकाल सकते हैं। फिर ऊपर हम जाएंगे और ओडीआई की जगह टी ट्वेंटी सेलेक्ट कर लेंगे और फिर से यहाँ हम अपनी प्राइमरी टीम जो है वो पाकिस्तान सेलेक्ट करते हैं। Where is Pakistan? T twenty में और भी ज़्यादा टीम है इसलिए लिस्ट और भी ज़्यादा लंबी हो जा रही है। ये रहा पाकिस्तान सेलेक्ट कर लिया और अपोजिशन में हम सेलेक्ट करते हैं बांग्लादेश और सीधा सबमिट क्वेरी में जाकर के हम क्लिक कर देंगे। ये रहा, क्लिक कर दिया हमने और वो रिकॉर्ड हमारे सामने आ जाएगा टी ट्वेंटी में क्या रिजल्ट है। तो देखिए पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच पंद्रह टी ट्वेंटी मैच खेले गए हैं, तेरह में पाकिस्तान को जीत मिली है, दो मैच में बांग्लादेश को जीत मिली है, कोई मैच टाई नहीं रहा, कोई मैच कोई मैच नो रिजल्ट नहीं रहा है। इस सीरीज के तहत मैं अगला वीडियो बना करके दूंगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कोई भी बैटिंग रिकॉर्ड इंटरनेशनल क्रिकेट का जो है तीस सेकंड के अंदर कैसे निकाल सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जल्दी से इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and love you.